नए वर्ष के मौके पर vrindavan के श्री ठाकुर banke bihari ji के दर्शनों के लिए भक्तों की भीड़ vrindavan में बढ़ती जा रही है। हर किसी को नए वर्ष पर banke bihari ji के दर्शनों के साथ ही अपने नए वर्ष की शुरुआत करनी है, जिससे बिहारी जी का आशीर्वाद उनके सभी भक्तों पर बना रहे और उनका पूरा वर्ष बिहारी जी की कृपा के साथ अच्छा जाए, जिसके कारण पूरे vrindavan में भक्तों का जन सैलाब आया हुआ है। पूरा vrindavan एक मेले की तरह दिखाई दे रहा है। 25 तारीख से 5 जनवरी तक पूरे होटल पहले से ही बुक किए जा चुके हैं, जिस वजह से बिहारी जी के मंदिर तक लंबी लंबी लाइनों में दर्शनों के लिए इंतजार करते हुए भक्त नजर आते हैं। भीड़ की वजह से मथुरा vrindavan के प्रशासन और banke bihari mandir प्रशासन की तरफ से पहले ही बताया गया था कि 25 से 5 जनवरी तक vrindavan में काफी ज्यादा संख्या में भक्तों की भीड़ रहने वाली है। फिर भी लोग नजरअंदाज करके बिहारी जी के दर्शन करने आ रहे हैं, जिसकी वजह से हालात और बिगड़ते जा रहे हैं। आने वाले 3 दिन भीड़ का दबाव और बढ़ने वाला है, जिसमें 30 तारीख, 31 तारीख और 1 तारीख शामिल है। 30 और 31 तारीख को शनिवार और रविवार है और वीकेंड की वजह से भीड़ हमेशा ही रहती है और 1 जनवरी को तो वैसे भी भीड़ ज़्यादा रहने वाली है, जिस वजह से मंदिर की व्यवस्था और भी ज़्यादा बिगड़ने वाली है। अभी 24 दिसंबर को ही vrindavan में भीड़ की वजह से 2 लोगों की मौत हुई है, इसलिए आप सभी से निवेदन है कि 5 जनवरी के बाद ही बिहारी जी के दर्शनों को आए। मंदिर प्रबंधन प्रशासन की अपील को दरकिनार कर रहे हैं श्रद्धालु। साल के अंतिम पड़ाव और नए साल का स्वागत banke bihari ji की शरण में करने को देश के अलग अलग प्रांतों के लाखों श्रद्धालु vrindavan में डेरा डालने का मन बना चुके हैं। हजारों श्रद्धालु vrindavan पहुंच रहे हैं और ठाकुर banke bihari समेत शहर के सभी मंदिरों में भक्तों की भीड़ का दबाव बन रहा है। वर्ष के अंतिम दिनों और नए वर्ष के स्वागत के लिए ठाकुर banke bihari ji की नगरी में लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। शनिवार से लगातार भक्तों की भीड़ में बढ़ोतरी होती जा रही है। श्रद्धालु हर दिन vrindavan पहुंच रहे हैं। लाखों श्रद्धालुओं ने पहले से ही डेरा डाल लिया है। शहर के होटल, गेस्ट हाउसों में अब बिना बुकिंग के आ रहे भक्तों को ठहरने के लिए जगह नहीं मिल रही है। ठाकुर banke bihari mandir में तो भीड़ का दबाव ऐसा है कि हालत खराब हो रही है। भीड़ के दबाव में श्रद्धालुओं की सांसें फूल रही है। ऐसे में बिना मास्क के दर्शन को पहुंच रहे श्रद्धालु से अब कोविड के नए वेरिएंट का खतरा मंडरा रहा है। भक्तों की भीड़ में पॉजिटिव मरीज पहुंचने से इसके प्रसार में रोकथाम कर पाना मुश्किल हो रही है।
27 तारीख से 5 जनवरी तक मंदिर और vrindavan प्रशासन की तरफ से नई गाइडलाइन जारी की गई है, जिसमें 5 तारीख तक बाहर से आने वाले वाहनों को रोका जाएगा और स्थानीय लोगों को आधार कार्ड और पहचान पत्र दिखाकर ही vrindavan में प्रवेश दिया जाएगा। साथ ही बच्चों और बुजुर्गों को ना लाने की अपील भी की गई है, क्योंकि विद्यापीठ चौराहे से ही मंदिर तक लंबी लंबी लाइनें लगी हुई है। ऐसे में इस भीड़ में लोगों की सांसें फूल रही है, दम घुटने से लोगों की मौत हो रही है। इसलिए अगर कोई vrindavan आ रहा है तो अपने साथ बुजुर्ग और बच्चों को ना लाए। देखना ये रहेगा कि मंदिर प्रशासन और पुलिस प्रशासन 5 जनवरी तक किस प्रकार इस भीड़ को नियंत्रण कर पाते हैं, क्योंकि भक्तों का हुजूम तो दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। banke bihari ji के मंदिर प्रशासन ने भक्तों से की है अपील। ठाकुर banke bihari mandir में उमड़ रही भक्तों की भीड़ में कोविड के नियमों का पालन करने के लिए मंदिर प्रबंधन और जिला प्रशासन ने पहले ही एडवाइजरी जारी कर दी गई है। मंदिर प्रबंधन ने भीड़ में बच्चों, बुजुर्गों और बीमार व्यक्तियों को ना लाने की अपील करते हुए श्रद्धालुओं से मास्क, सैनिटाइजर व शारीरिक दूरी का पालन करने की अपील की है। लेकिन श्रद्धालु मंदिर प्रबंधन की अपील को दरकिनार कर भीड़ के रूप में मंदिर में पहुंच रहे हैं। सो गाइस, ये थी जानकारी banke bihari mandir में भीड़ और व्यवस्था को लेकर और बढ़ती हुई बीमारी कोविड को लेकर। अगर आप में से कोई भी भक्त vrindavan 5 तारीख से पहले आ रहे हैं तो इन बातों को ध्यान में रखकर ही vrindavan आए। आज का व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। आशा करता हूँ आपको मेरी दी हुई जानकारी और वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसे कंटेंट मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए जय जय श्री राधे राधे।